दोस्तों ऑलमोस्ट एक महीना पहले मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाया था आठ ऐसी डैप्स के बारे में जो ब्लास्ट मेन नेट पे आप यूज़ कर सकते थे और आप ब्लास्ट पॉइंट्स और gold points अर्न कर सकते थे, जिनके कॉरस्पॉन्डिंग आपको ब्लास्ट की Airdrop मिलेगी। अगर आपने इस वीडियो को फॉलो किया होगा तो आपके पास काफ़ी सारे पॉइंट्स ऑलरेडी इकट्ठे हो चुके होंगे। अगर नहीं किया है तो अभी भी आप कर सकते हैं, ब्लास्ट पॉइंट्स एक्यूमुलेट कर सकते हैं और साथ ही साथ आपको फोकस करना है blast gold points पर। gold points अगर आप ध्यान दें ब्लास्ट के इस डॉक्यूमेंटेशन में तो पॉइंट्स और गोल्ड दोनों ही ऐसी चीज़ें हैं जो आपको Airdrop देंगी। 50% जो Airdrop मिलेगी वो ब्लास्ट पॉइंट्स के बेसिस पे मिलेगी और बाकी की जो 50% होगी वो blast gold के बेसिस पे मिलेगी। अब ये blast gold जो है ये सिर्फ डैप्स को ही दिया जाता है और जिन डैप्स को आप यूज़ कर रहे हैं काफ़ी उन्हें अनाउंस कर दिया है कि 100% blast gold जो है वो अपने यूज़र्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। क्यों आपको blast gold ज़्यादा से ज़्यादा अक्यूमुलेट करना चाहिए, उसका सिंपल सा रीज़न ये है कि blast gold जो है वो बहुत लिमिटेड सप्लाई में है और रेशो की अगर हम बात करें तो blast gold आपको एक blast gold में भी बहुत सारे पॉइंट्स दे देता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं अपनी यहाँ पे बात करूँ तो ये मेरा एक वॉलेट है जहाँ पर ब्लास्ट पॉइंट्स एक्यूमुलेट हो रहे हैं। blast gold मेरे पास सिर्फ यहाँ पे देख सकते हैं 25 ही हैं, बट अगर आप इनकी वैल्यू देखना चाहते हैं तो एस्टिमेट वैल्यू में मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे वो दिखा देगा कि 25 gold points की मेरी ऑलमोस्ट वैल्यू 1 मिलियन पॉइंट्स है, जबकि टोटल मेरे पॉइंट्स अभी तक सिर्फ 370,000 ही हैं, बल्कि सिर्फ 25 गोल्ड ही मुझे यहाँ पर 1 मिलियन पॉइंट्स के आसपास यहाँ पे वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पॉइंट्स की कितनी वैल्यू है और कितना ज़्यादा यहाँ पे आपको एक्टिव रहना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसको अक्यूमुलेट कर सकें। अब आप डैप लीडर बोर्ड में जाएंगे तो ये कुछ डैप्स हैं जो मैंने ऑलरेडी अपने वीडियोस के अंदर कवर करी हैं। ये ऑलरेडी टॉप डैप्स हैं, यहाँ पे देख सकते हैं किसके बदले में मुझे कितने यहाँ पे पॉइंट्स मिले हैं। बट यहाँ पे एक डैप है जैसे BLASTR, BLASTR ने अभी तक कोई भी गोल्ड अपना डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया है और जो टोटल वैल्यू लॉक्ड है यानी कि टीवीएल के मुकाबले इनको काफ़ी गोल्ड मिलने वाला है और वो जितना भी गोल्ड होगा वो इनके यूजर्स के अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा। तो आज इसी डैप के ऊपर मैं कॉन्सेंट्रेट करूंगा और कैसे यहाँ पर आपको कैपिटलाइज करना है इसके ऊपर वो मैं आपको यहाँ पर करके दिखाऊंगा। तो blast gold अगर मैं BLASTR की बात करूँ तो blast gold डिस्ट्रीब्यूट होगा उन यूज़र्स को जो एंगेजमेंट बूस्ट करते हैं। ये सब मैं आपको स्टेप्स बताऊंगा कि क्या आपको करना है। एंगेजमेंट बूस्ट करते हैं, क्रिएटर रिवॉर्ड्स अगर आप कोई कलेक्शन क्रिएट करते हैं, अगर आपके पास BLASTR की है या आपके पास एनएफटी होना चाहिए जो ऑलरेडी थोड़ा ओवर प्राइस हो चुका है, और एक्टिव पार्टिसिपेशन यानी कि simply by minting NFTs on a platform. तो ये सारे एक्शंस अगर आप करेंगे तो आपके मैक्सिमम चांसेस बन जाएंगे BLASTR पर ज़्यादा से ज़्यादा गोल्ड अक्यूमुलेट करने के। अब इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर यह है कि BLASTR जो है वो एक एनएफटी प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे आप अपनी खुद की एनएफटीज़ बना सकते हैं और एग्जिस्टिंग एनएफटीज़ बाय कर सकते हैं। बट सबसे सही बात यहाँ पे यह है कि कोई भी एनएफटी आपको रग नहीं कर सकती, आप कभी भी उस एनएफटी का रिफंड ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है Unruggable nft कनेक्शंस, यानी कि हमेशा रिस्क होता है कि आपने कोई एनएफटी ली, उसका प्राइस अगर डंप हो गया तो आपका वहाँ नुकसान हो जाता है। जबकि इस केस में जो भी एनएफटी कलेक्शन आप लेंगे, जिस प्राइस पे आप लेंगे वो प्राइस आप कभी भी जाके रिडीम कर सकते हैं, आपको कोई भी नुकसान वहाँ पर नहीं होगा। तो अब इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा पॉपुलर एक मैकेनिक्स होने वाला है अगर आप यहाँ पर एक्टिवली पार्टिसिपेट करना शुरू कर देते हैं। तो Minting नाउ में जाएंगे तो बहुत सारे एनएफटीज यहाँ पर मिंट हो रहे हैं, किसने कितना एक्यूमुलेट कर लिया है वो भी हो रहा है। बट आपको यहाँ पर अगर पॉइंट्स लेने हैं तो आपको कुछ मिंट करने पड़ेंगे, कुछ वहाँ पे बूस्ट करने पड़ेंगे। तो मैंने यहाँ पे कलेक्शन क्रिएट करी है कम्युनिटी के लिए। अगर मैं यहाँ पर जाऊँ अपनी कलेक्शंस के अंदर तो वी आर ऑल सतोशी करके मेरी ये कलेक्शन है। यहाँ पे आप देखेंगे तो अभी 21,000 एन एफ टीज़ जो है यहाँ पे मैक्सिमम सप्लाई मैंने रखी है और प्राइस है यहाँ पर 0.0069 इथेरियम। अब ये जो प्राइस है ये आप देख सकते हैं रिफंड गारंटीड, यानी कि आप कभी भी जाके एनएफटी को बर्न करके अपने इथेरियम वापस ले सकते हैं। ये इथेरियम जो है ये सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट में, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में लॉक हो जाते हैं। एज अ क्रिएटर मुझे ये इथेरियम नहीं मिलते, आपके सिर्फ वहाँ लॉक्ड रहते हैं, उनके ऊपर आपको यील्ड मिलता है, आपके पास ब्लास्ट पॉइंट्स मिलते हैं, blast gold मिलता है और आप कभी भी इसको विड्रॉ कर सकते हैं। अब कभी भी विड्रॉ करने का मतलब है जो लॉक पीरियड यहाँ पे स्पेसिफाइड, यानी कि 21 दिन, 21 दिन तक आपके जो इथेरियम है इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर लॉक्ड रहेंगे और 21 दिन कंप्लीट होने के बाद आप कभी भी जाके अपने 0.0069 इथेरियम जो है वो वापस अपने वॉलेट के अंदर विड्रॉ कर लेते हैं। जब तक ये कॉन्ट्रैक्ट में रहेंगे वहाँ पे वो अर्निंग करते रहेंगे। तो यहाँ पे एज अ यूज़र कोई भी रिस्क आपको नहीं है। इनफैक्ट अगर एनएफटी की वैल्यू मार्केट प्लेस पे ट्रेड होने लग जाती है, एनएफटी वैल्यू बढ़ जाती है, तो आप उसको हायर वैल्यू में भी सेल कर सकते हैं। बट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि एज अ यूज़र आपको यहाँ पर कोई भी नुकसान नहीं है। तो मेरे हिसाब से आपको ये ज़रूर कर लेना चाहिए। अगर आपके पास कुछ भी इथेरियम है, ब्लास्ट पर ऐसे आइडल पड़ा है, तो यहाँ पे इन्वेस्ट कर दीजिए ताकि आपको यहाँ पे इस डैप के ब्लास्ट जो गोल्ड पॉइंट्स हैं वो सब मिलने लग जाए और साथ ही साथ आपको यील्ड यहाँ पर मिलने लग जाए। तो मिंट करना काफ़ी आसान है। सिंपली यहाँ पे इस पेज पे जाएंगे, पब्लिक मिंट यहाँ पे चल रहा है, 0.0069 मैंने यहाँ पे वैल्यू रखी हुई है। आप एक कर सकते हैं, 10 कर सकते हैं, यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है। मैं यहाँ पे एक एनएफटी मिंट करके दिखाता हूँ। मिंट वन एनएफटी पे क्लिक करेंगे, सिंपली जाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्वेंटी थ्री डॉलर्स या फिर ट्वेंटी वन डॉलर अभी चल रही है इसकी वैल्यू। और ब्लास्ट पे जो फ़ी है वो बहुत ही कम है, आपकी ऑलमोस्ट निल है, यहाँ पे ज़ीरो ही है यहाँ पर आपकी गैस फ़ी। तो ये यहाँ पे कर देंगे कंफर्म और ये एनएफटी जो है आपका यहाँ पर मिंट हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं एनएफटी मिंट हो गया। यहाँ पे मैं आइटम्स में जाऊँगा तो इस टाइप का एनएफटी यहाँ पर आपका आ जाएगा और यहाँ पे लिखा भी आ रहा है यहाँ पर रिफंडेबल इन 21 डेज़। अब रिफंड करने के लिए 21 दिन के बाद आपको सिंपली यहाँ पे एनएफटी पे होवर करना है, रिफंड पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप 21 दिन बाद इसको रिफंड कर पाएंगे। कोई भी एनएफटी जो भी आप मिंट करते हैं अगर उसको अपग्रेड कर देते हैं तो अपग्रेड के टाइम पर आपको यहाँ पर रिफ़ंड नहीं मिलेगा। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखिए, चाहे ये वाली एनएफटी हो चाहे कोई भी एनएफटी यहाँ पर आपने मिंट करी हो, उसको अपग्रेड मत करिए, क्योंकि अपग्रेड कर देंगे तो आपका जो इथेरियम है वो परमानेंट वहाँ पे लॉक हो जाएगा और आप रिफ़ंड नहीं ले पाएंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर। तो ये Minting एक तरीका हो गया। अब जो दूसरा तरीका है यहाँ पर आपको जाना है यहाँ पर कोई भी कलेक्शन में, जैसे सिंपली एक बार फिर से यहाँ पे कलेक्शन में जाते हैं, वी आर ऑल सतोशी जो कलेक्शन है इसके अंदर यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एक बूस्ट का साइन बना हुआ है, यानी कि एक यहाँ पर बूस्ट अभी चल रहा है। अगर आप कोई भी कलेक्शन आके बूस्ट करते हैं तो वहाँ पे आपको एडिशनल यहाँ पर पॉइंट्स मिलने लग जाते हैं। तो बूस्ट करने के लिए सिंपली कलेक्शन के पेज पे आप जाएंगे, यहाँ पे बूस्ट पे क्लिक करेंगे। अब जो बूस्ट है वो 0.01 इथेरियम का मिनिमम बूस्ट है। किसी भी कलेक्शन को अगर आप बूस्ट करेंगे तो वहाँ पे 0.01 इथेरियम आपके यहाँ पर बूस्ट में लगेंगे, बट ये भी रिफंडेबल है, you can refund your Ethereum at any time. तो यहाँ पे कोई भी नुकसान नहीं है एज अ यूज़र, आपको सिंपली कलेक्शंस को जाके बूस्ट करना है। आप चाहें तो यही कलेक्शन मेरी आके बूस्ट कर सकते हैं। बूस्ट करने के लिए सिंपली यहाँ पर कितने बूस्ट करने हैं वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे बूस्ट पे क्लिक कर देंगे। तो मेटामास्क में यहाँ पे प्रॉम्प्ट आएगा, इसको सिंपली आके कंफर्म कर देंगे तो आपका बूस्ट जो है यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, कलेक्शन ये बूस्ट हो जाएगी और आपको एडिशनल यहाँ पे पॉइंट्स मिलेंगे। अगर आपको रिफंड लेना है तो सिंपली बूस्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे रिफंड वाली एक ऑप्शन है, यहाँ पे रिफंड जो मैंने दो बूस्ट किए हुए हैं यहाँ पे सिंपली क्लिक करूँगा तो जो इथेरियम है वो वापस आ जाएगा मेरे अकाउंट में। तो वंस अगेन यहाँ पे कोई भी नुकसान नहीं है, यहाँ पे बहुत कम यूज़र्स हैं, बहुत ज़्यादा गोल्ड पॉइंट्स हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पर आके इसको मिंट करिए, बूस्ट करिए और अपने जो ब्लास्ट गोल्ड पॉइंट्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योर करिए। तो दोस्तों ये था मेरा आज का क्विक वीडियो, उम्मीद करता हूँ इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ सेफ इन्वेस्टमेंट।